इनका काम झूठ बोलना, छलावा करना। जिस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि तीन साल तक इनके मुख्यमंत्री बहुत अच्छे थे, एक मुख्यमंत्री, फिर अचानक इनको होश आती है, नाना ये तो गलत है।
झील का निर्माण तो अभी हुआ है, ऐसा सुनने में आया, जब झील बनी तो पानी क्यों नहीं पहुंचा?
बिल्कुल झील का निर्माण, झील का निर्माण देखिए, ये प्रस्तावित हमारी सरकार ने प्रस्ताव किया था और हमारे हमारे सरकार ने इस प्रस्ताव को पास किया था।
तो यहाँ आए ही नहीं, तब आए जब चुनाव के बीच में आए, उससे पहले तीन साल पहले आए थे, उसके बाद दिखे नहीं। सही बात है।
ना ना ना, गलत बात है।
The Pagdandi presents रंगभूमि, जहां होगी जमीनी मुद्दों की बात।
नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से पगडंडी में। तो अभी हम पहुंचे हैं हल्द्वानी से होते हुए देवीधुरा पहुंचे। देवीधुरा से आगे के रास्ते पे हल्की हल्की ठंड जो है महसूस हुई, आग भी सेकी और अभी हम मौजूद हैं, शाम का समय है, खुशाल सिंह अधिकारी जी के पास। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद
जी। तो मैं बता दूं, खुशाल सिंह अधिकारी जी यहाँ पर पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष रह चुके हैं और विधायक की पिछली बार आपने कांग्रेस से दावेदारी भी की थी और एक बार फिर से आप तैयारी कर रहे हैं मैदान में उतरने की। तो सबसे पहला सवाल जो मेरा आपके लिए है, ये जो विधानसभा है वो लोहाघाट है, पहाड़ी क्षेत्र है, तो हमेशा देखा गया उत्तराखंड की राजनीति पे और माना भी गया कि चंपावत ज़िले को उतनी वरीयता नहीं दी गई जितनी देने देनी चाहिए थी। आपका क्या कहना है इस बारे में?
जी, धन्यवाद आपका। महोदय, ऐसा है कि हमारे विकास पुरुष, हमारे पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी का सपना था कि हम चंपावत ज़िले को एक मॉडल ज़िला बनाएं, परंतु जो ही वो मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाली, बीजेपी के षड्यंत्रकारियों ने उनको कुर्सी में नहीं बैठने, चैन से नहीं बैठने दिया और उनका समय, कम समय में जो उपलब्धियां उन्होंने की, आप चंपावत से लेके बनबसा से लेके आप अगर यहाँ पंचेश्वर तक की बात करेंगे, जहाँ पर आपके अमोड़ी जैसी जगह कस्बे में उन्हें डिग्री कॉलेज की स्थापना की। यहाँ देवीधुरा हमारे लोहाघाट में मात्र एक डिग्री कॉलेज हुआ करता था, देवीधुरा में आपने डिग्री कॉलेज की स्थापना की। आपने कोली झील जो यहाँ पर इस समय बन रहा है, ये माननीय हरीश रावत जी की सोच थी, आपने ये प्रस्ताव पास किया था और उनकी मंशा थी कि हम काम करें। दुर्भाग्यवश पिछली बार हम लोग सत्ता में नहीं आ पाए और ये जो बीजेपी की सरकार है, इन लोगों का काम आप खुद देख रहे हैं, इनका काम झूठ बोलना, छलावा करना। जिस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि तीन साल तक इनके मुख्यमंत्री बहुत अच्छे थे, एक मुख्यमंत्री, फिर अचानक इनको होश आती है, नाना ये तो गलत है, फिर दूसरे को ले आते हैं और छः महीने वो रहते हैं तो फिर इनको लगता है ये गलत है, फिर छः महीने तीसरा ले आते हैं और तीसरे महोदय ऐसे आते हैं कि उनकी घोषणाएं वो माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी देवीधुरा में देख रहा था, जब देवीधुरा में आए थे उनकी इतनी घोषणाएं थी, हम तो कह रहे हैं महोदय घोषणाएं कम होती शायद दो चार होती, उसमें एक आध में अमल हो जाता तो हम धन्यवाद देते। तो इसलिए जिस व्यक्ति को पहाड़ की पीड़ा है, जिस व्यक्ति को चंपावत जिले की विकास की सोच है, उस व्यक्ति को इस बार पूरे उत्तराखंड के लोगों ने मन बनाया है कि हम चंपावती नहीं बल्कि पूरे उत्तराखंड का विकास करने के लिए इस बार कांग्रेस की सरकार आने वाली है और माननीय पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी चंपावती नहीं अपितु पूरे उत्तराखंड का विकास करेंगे।
तो चुनाव हुए, विधायक बने, यहाँ पर भाजपा के विधायक हैं, तो आपके क्षेत्र पे काम हुआ?
कोई भी कार्य नहीं हुआ। अब वो तो कार्य की बात कहते हैं, हम तो कहते हैं कार्य अगर वो कर दें तो बहुत बहुत धन्यवाद उनका। इनकी सरकार कहती है घर घर जल घर घर नल। हम तो आपसे अनुरोध कर रहे हैं, आप जब इतनी ठंड में, मैं देख रहा था अभी आप नीचे मार्केट में भी लोगों से राय ले रहे थे, आपसे मेरा अनुरोध होगा आप थोड़ा ग्रामीण इलाकों में जाइए। इनकी घर घर जल घर घर नल की योजना जो है, एक गांव आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिस गांव में हमारी सरकारों ने पानी की व्यवस्था कर रखी थी। जहाँ पर जिस गांव में तीन स्टैंड पोस्ट थे, तीन स्टैंड पोस्ट से लोग पानी की व्यवस्था अपनी सुचारू रूप से कर रहे थे, वहाँ पर भी इन्होंने उस पानी का बंटवारा करके आज पूरे लोग पूरे गांव में पानी से लोग त्राहि त्राहि में हैं और पूरे लोगों को पुनः नौलों को और गाड़ों को देखने को मजबूर मजबूरी मजबूर होना पड़ रहा है कि पानी कहाँ से लाएं।
झील का निर्माण तो हुआ, सुनने में आया, झील का निर्माण तो अभी हुआ है ऐसा सुनने में आया।
जी बिल्कुल, झील का निर्माण
जब झील बनी तो पानी क्यों नहीं पहुंचा?
झील का निर्माण देखिए, ये प्रस्तावित हमारी सरकार ने प्रस्ताव किया था और हमारे हमारे सरकार ने इस प्रस्ताव को पास किया था। इनकी सरकार में दरअसल क्या है कि ये लोग खुद नेता हैं, इनके विधायक खुद नेता हैं और खुद ही ठेकेदार हैं,
अच्छा,
ये खुद ही काम करते हैं। मैं तो दुर्भाग्य है हमारे इस उत्तराखंड का, लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी, लोगों ने सोचा नया उत्तराखंड बनाएंगे, एक नई सोच के साथ यहाँ उत्तराखंड की नींव रखी, परंतु आज जितनी गुंडागर्दी दादागर्दी इस सरकार में हो रही है, आप स्वतंत्र रूप से आप किसी जो हमारे बेरोजगार युवा हैं जिनने रजिस्ट्रेशन करके ठेकेदारी के लिए बैठे उनसे पूछिएगा कि क्या स्वतंत्र रूप से कोई ठेकेदारी कर पा रहा है। मात्र जिनको इनकी पर्चियां जाती हैं वही लोग अपने ठेकेदार का व्यवसाय कर पा रहे हैं।
अगर आप विधायक बनते हैं तो आप किस तरह से काम करेंगे, क्या कार्यप्रणाली होगी आप?
जी देखिए सर, अगर हम अगर जनता ने मुझे आशीर्वाद दिया तो हमारा तो एक संकल्प है कि बेरोजगार युवा किस प्रकार से यहाँ पर रोज़गार कर पाएंगे, वो हमारा फोकस होगा। और जो गांव घरों में पानी की किल्लत की बात मैं कर रहा हूँ, प्रत्येक गांव में, क्योंकि हमारे पहाड़ी गांव छोटे छोटे कस्बे होते हैं, एक मकान इधर तो एक मकान उधर, तो वहाँ पर पानी की व्यवस्था कैसे की जाती है और किस प्रकार से लोगों को सुविधा दी जाती है, यह हमारी सोच होगी। आज सड़क बना दिए, जहाँ तहाँ इनके सड़कों के हाल देखिए। हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं गड्ढा मुक्त सड़कें हम देंगे, आज देखिए रोडों के क्या हाल है। हम गड्ढा मुक्त सड़क हमारी सरकार देगी, घर घर पानी की व्यवस्था हमारी सरकार देगी, बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने का काम हम लोग करेंगे।
पिछली बार क्या कमी रह गई थी चुनाव के दौरान जो इस बार आपने पूरी की है फील्ड पे जाके?
जी, पिछली बार कमी नहीं थी, पिछली बार भी जनता का आशीर्वाद था, जनता ने आशीर्वाद दिया। मैं कुछ ही वोटों से, उसमें दिक्कत ये थी कि एक जो हमारे प्रतिद्वंदी थे उनके यहाँ वो मशीन वोटिंग वोटिंग मशीन में इनके कोई दिक्कत आ गई थी। और पहले तो ये कहने कहा जा रहा था कि वो कोई तकनीकी खराबी है उसको ठीक कर लिया जाएगा। फिर बाद में अचानक ही जब इनके विधायकों की संख्या बढ़ गई तो पूरा शासन प्रशासन इनका हो गया, तो उन्होंने पुनर्चुनाव मतदान करने की बात वहाँ पर की, जिसमें उनका गांव था और उनके गांव के इकट्ठे वोट उनको पड़े, जिससे मुझे हार का सामना करना पड़ा। वरना ऐसा नहीं था कि मैं पिछली बार भी हारा था, ये नहीं था।
अरे थे, ये नहीं था। जी, तो लोहाघाट जो क्षेत्र है, वाणासुल का किला यहाँ है, बाराही धाम यहाँ है, तो बहुत ज़्यादा पर्यटन हो सकता है। जब हमने जनता से बात की आपकी फील्ड पे, तो उनका कहना था, एक व्यक्ति का कहना था कि झील बन जाएगी, स्टेडियम बन जाएगा, सड़कें बन जाएंगी, सही है, सब कुछ सही है, युवाओं का रोज़गार कैसे आएगा, क्यों बाहर जा रहा है युवा? तो रोज़गार के बारे में आपकी कोई ऐसी कार्यप्रणाली है?
जी बिल्कुल, बिल्कुल प्रणाली है सर। हम ये चाहते हैं हमारे बेरोज़गार जो युवा है इनको रोज़गार मिलेगा कहाँ। आज आप देखिए, हमारे चार साल तक इस बीजेपी सरकार को कुंभकर्ण की नींद में सोई थी। जब चार साल से ऊपर को आए तब ये नियुक्तियाँ निकालने की बात करें, आज नियुक्तियाँ निकालें और कुछ ही दो महीने बाद यही लोग अपने लोगों को जाके कोर्ट में उस मामले को डाल दें। हमारे बेरोज़गार युवाओं को रोज़गार मिला ही नहीं, क्योंकि इनकी मंशा ही नहीं है कि किसी बेरोज़गार को रोज़गार दें। इन लोगों की मंशा रहती है कि लोगों को ठगना और छलना। और हमारे माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जी और हमारी जो प्लानिंग है हमारी कांग्रेस सरकार की, इन्होंने सोच रखा है कि हम युवाओं को सरकारी नौकरियां तो देंगे ही देंगे, उसके अलावा उनको बेरोज़गारों को किस प्रकार से हम रोज़गार दें उसके बारे में हम रणनीति तय कर रहे हैं। और हमारी मंशा होगी कि हमारे जितने भी बेरोज़गार लोग हैं उन लोगों को रोज़गार दिया जाए।
जनप्रतिनिधि होने के नाते कहूँ या एक नेता होने के नाते, तो आप तो ज़्यादा फील्ड पे रहते होगे, ज़्यादा गाँव पे रहते होगे, लोगों से ज़्यादा मिलते होगे, क्योंकि नेता से ज़्यादा नहीं जान सकते हम गांव की पीड़ा क्या है, उसको आप ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकते हैं। पलायन कितना हुआ है आपके क्षेत्र से, अभी की बात करो तो?
सर, पलायन की जहां आप बात करेंगे पूरा पलायन हो चुका है। देखिए मैं आपको बताऊं, आज जो बेरोजगार युवा अपना छोटा मोटा रोजगार करके अपना धंधा चलाता था और कम कम पैसे में अपनी आजीविका चलाता था, आज गैस सिलेंडर जो छः सौ रुपये में हम गैस सिलेंडर छोड़ गए थे, आज उसको बारह सौ रुपये कर दिया गया है। आज तेल की बोतल जो हमारे घर में सत्तर रुपये अस्सी रुपये में हम छोड़ गए थे, आज दो सौ दस रुपये आपने कर दिया है। जो बेरोज़गार युवा, जो बेरोज़गार परिवार, माना हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जी की एक सोच थी कि जैसे हमारी घर में वृद्ध महिला हैं, वृद्ध वृद्धजन हैं, तो बुजुर्गगण हैं, तो उन्होंने एक स्कीम बनाई थी कि हम बुजुर्गों को भी और हमारी माताओं को भी दो पेंशनें देंगे। एक हज़ार रुपया छः सौ से एक हज़ार सीधे उन्होंने पेंशन भी की थी। एक हज़ार रुपया हमारे एक हज़ार महिला और एक हज़ार पुरुष को दो हज़ार रुपये जब मिलेगी तो उस घर की आजीविका चल जाएगी। आज की तारीख में अगर वो एक हज़ार से कुछ बढ़ा देते तो हम धन्यवाद देते इस सरकार को, इनने उसको तो नहीं बढ़ाया, परंतु उस एक हज़ार रुपये में वो जो सिलेंडर हम छः सौ में छोड़ गए थे, आज इनने उसकी कीमत ग्यारह सौ रुपये कर दी, उसमें एक गैस सिलेंडर ही नहीं भर पा रहे। तो बेरोजगारी का कहाँ से लोग अपना भरण पोषण करेंगे? और रही बेरोजगार युवाओं की बात, जो पलायन की बात आप कर रहे हैं, हमारे बेरोजगार युवाओं को इनकी रोज़गार देने की कहीं से कहीं तक मंशा ही नहीं है। अगर इनकी मंशा होती, ये हमारे जो हम निजी व्यवसाय के द्वारा बैंक, जैसे बैंक के लोन की बात कर रहे हैं, आज बैंक में आप बैंक में देखिए, वहाँ पर भी बिल्कुल रिश्वतखोरी है। जो लोग सामर्थ्यवान हैं वो लोग उसका फ़ायदा उठा रहे हैं और जो हमारे बेरोज़गार लोग हैं वो परेशान हैं, पुनः उनको यहाँ से पलायन करना पड़ रहा है।
कितना भरोसा है आपको कि जनता आपको चुनकर विधानसभा भेजेगी?
नहीं, पूर्ण भरोसा है। हम जहाँ भी जा रहे हैं, देखिए इनकी सरकार है, इनके विधायक हैं, इनके जिला पंचायत है, इनके ब्लॉक प्रमुख हैं, ये बेचारे जहाँ पर जा रहे हैं, जहाँ इनके पास चार आदमी की संख्या नहीं हो रही, हमारे पास डेढ़ डेढ़ सौ की प्रत्येक गांव का मैं आपको दिखा सकता हूँ। मेरे एक सौ तिरासी बूथों में मैं एक सौ पचास बूथों का आपको दिखा सकता हूँ कि जहाँ पर पूर्ण रूप से लोगों ने मुझे आशीर्वाद देने का मन बनाया है।
जी, तो कितने वोटों से इस बार आप विजयी होंगे?
नहीं, अब ये तो ये तो जनता जनार्दन है, हाँ। जनता जनार्दन है, जनता जो चाहेगी सो होगा। और इस समय के अनुसार लगता है कि जनता ने मन बना लिया है कि हम प्रदेश में अपने माननीय पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी को मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं और इस क्षेत्र के विकास के लिए खुशहाल अधिकारी को आशीर्वाद अपने बेटे के रूप में, अपने भाई के रूप में लोगों ने दे दिया है, ये मन कहता है।
अभी नीचे लोगों का प्रश्न था कि हरीश रावत जो आपने बताया आपके शीर्ष के नेता हैं, वो तो यहाँ आए ही नहीं, तब आए जब चुनाव के बीच में आए, उससे पहले तीन साल पहले आए थे, उसके बाद दिखे नहीं। सही बात है।
ना ना ना, गलत बात है। रावत जी, देखिए, लोहाघाट का कोई ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो रावत जी को नहीं जानता होगा। रावत जी वो व्यक्ति हैं, आप, मैं यहाँ लोहाघाट में रहता हूँ, हो सकता है मैं किसी को नहीं जानता हूँ, परंतु रावत जी एक ऐसे शख्स हैं, वो आप आप भी कभी जाएँ चैनल में पूछ लीजिए, उनसे कहिए कि मीना बाजार में हर सिंह, तो कहेंगे अरे वो देव सिंह का चचा हर सिंह। तो वो वो शख्स हैं कि जो पूरे लोगों को जानते हैं, लोगों को उन्होंने उनके समय में लोगों को मुख्यमंत्री राहत कोष क्या होता है उनके समय में लोगों को पता चला, सब उनको जानते हैं। और लोग जाते थे तो कोई एक आदमी निराश होकर नहीं आया होगा। आज की तारीख में देखिए मुख्यमंत्री राहत कोष का पैसा कहाँ है, कोई अता पता ही नहीं है। इसलिए हरीश रावत जी का आना ना आना कुछ नहीं है। हरीश रावत जी ने विकास किया है, हरीश रावत जी ने प्रत्येक व्यक्ति की पीड़ा को देखा है।
तो क्या अपील है आपकी जनता से अंत में पगडंडी के माध्यम से?
मैं धन्यवाद दूंगा आपको। मेरी जनता से अपील है कि जो ये झूठे वायदे करने वाली सरकार, ये जो बेरोजगारी बढ़ाने वाली सरकार, जो महंगाई को चरम सीमा में पहुंचाती है, ऐसे सरकार को उखाड़ने के लिए जनता ने जो मन बनाया है, मैं जनता को बहुत बहुत धन्यवाद दिल से देता हूं कि जनता इस बार मन बना चुकी है कि हम माननीय पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी को पुनः सरकार में लाएं। और आपको मैं दावे के साथ कहना चाहता हूं, इसी 10 मार्च के बाद आपको पुनः मैं यहाँ आमंत्रित करूंगा। उस दिन आप कहेंगे कि वास्तव में कांग्रेस के लोग सच्चे होते हैं, कांग्रेस के सिपाही जो बात करते हैं जनता की आवाज़ करते हैं, अपने मन से बातें नहीं करते हैं।
बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
धन्यवाद सर।
तो ये रही हमारी एक वार्ता लोहाघाट के समीप। हम अभी जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं या कांग्रेस से आगे चुनाव लड़ेंगे उनके साथ मौजूद हैं। टिकट तो अभी बटे नहीं हैं, लेकिन जहां तक लगता है कि इस बार कांग्रेस जो है खुशाल सिंह अधिकारी जी को अपने रूप में, प्रतिनिधि के रूप पे आगे लेके आएगी। आप हमारे साथ बने रहिए, आगे भी हम लोहाघाट विधानसभा से जुड़ी खबरों से आपको रूबरू कराते रहेंगे। आप सभी इतनी देर तक हमारे साथ बने रहिए, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जयश्री कॉलेज अल्मोड़ा आपको होटल मैनेजमेंट के साथ ही पैरामेडिकल और मैनेजमेंट के क्षेत्र में भी सफल बनाता है। यहाँ आपके लिए डिजिटल क्लासरूम के साथ ही आपको मिलती है modern computer labs, boys and girls hostel, wifi enable campus और एक होमली एनवायरनमेंट। तो देर किस बात की, करिए अपने सपनों को साकार। Jayashree college of hotel management and professional studies.